हल्दी से हम अपने बालों को इंस्टेंट ब्लैक कर सकते हैं। इसके लिए ना मेहंदी की ज़रूरत है और ना ही इंडिगो की। ऐसा ही कुछ उन वीडियोस में कहा जा रहा है जो कि फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर बहुत वायरल हो चुकी हैं। जब मैंने इन वीडियोस के व्यूज़ देखे तो मिलियंस में व्यूज़ आए हुए थे, मैं खुद हैरान रह गई। तो मैंने कहा चलो मैं भी ट्राई करती हूँ और फिर इसका जो ट्रू रिजल्ट है ना वो आपके साथ शेयर करूँगी। एक दिन मैंने अचानक से यूट्यूब पे देखा कि हल्दी से ब्लैक hair dye की बहुत सारी वीडियोज़ आई हुई हैं और काफ़ी वायरल वीडियोज़ हैं और फेसबुक पे भी ऐसा ही कुछ था। तो मैंने उनका बनाने का तरीका अच्छे से देखा, फिर मैंने उस पर ये वाला एक्सपेरिमेंट किया। तो मैंने जल्दी से इस तवे को साफ़ किया और गैस पर रख दिया गर्म होने के लिए। जैसे ही तवा गर्म हुआ मैंने इस पर डाल दी एक बड़ा चम्मच हल्दी। इसे हमने करना है ड्राई रोस्ट और इसे तब तक रोस्ट करते रहना है जब तक ये पूरी ब्लैक कलर में ना कन्वर्ट हो जाए। इस वीडियो को लाने में मुझे बहुत टाइम लग गया, इसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी, क्योंकि मैं काफ़ी दिन से वेट कर रही थी कि मेरे बाल वाइट हों और वाइट बालों पर ये एक्सपेरिमेंट बहुत अच्छे से हो सकता है, पर मेरे बालों में मेहंदी का कलर था, तो इसलिए मैं कोई ऐसा बंदा ढूंढ रही थी जिसके बाल वाइट हों और उसके ऊपर मैं ये एक्सपेरिमेंट करके आपको अच्छे से रिजल्ट दिखा सकूं। तो आखिरकार मुझे एक बंदा मिल ही गया और वो मेरी फ्रेंड थी जिससे मेहंदी से बहुत डर लगता है, कहती है मुझे इंस्टेंट ब्लैक कलर चाहिए बालों में। तो मैंने उसे इस डाई के बारे में बताया तो वो तैयार हो गई, कहती चलो मेरे बालों में लगा दो इसे। तो मैंने कहा चलो भी ठीक है। मैंने फटाफट से तवा रखा, हल्दी को रोस्ट कर लिया। ये देखिए अभी अच्छे से रोस्ट हो गई है, पूरी ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो गई है। गैस ऑफ कर देते हैं और तवा अभी इतना गर्म है कि हल्दी और अच्छे से रोस्ट हो जाएगी और पूरी तरह से ब्लैक हो जाएगी। अगर मेरा ये एक्सपेरिमेंट आपको ज़रा सा भी अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना और इस वीडियो को इतना शेयर कर देना ताकि जो वायरल वीडियोज़ है ना उनका ट्रू रिजल्ट सब लोग देख सकें। क्योंकि मैंने जब इन वायरल वीडियोज़ के कमेंट्स पढ़े तो उसमें कई लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि इसे ट्राई करें या ना करें, तो मैंने सोचा चलो मैं ही ट्राई करके आपको ट्रू रिजल्ट बताती हूँ। तो ये देखिए अभी अच्छी तरह से ठंडी भी हो चुकी है। इस हल्दी को हमने अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट कर लिया, ब्लैक कलर में कन्वर्ट कर लिया। अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। इस डाई को बनाते टाइम मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी और यही सोच रही थी कि अगर इससे बाल काले हो गए ना तो सर्दियों में मेहंदी नहीं लगानी पड़ेगी और ये इजी वे है बालों को ब्लैक करने के लिए। आप सबके साथ भी ऐसा ही होता होगा ना, जब हम कुछ नया करते हैं ना तो उसके रिज़ल्ट के बारे में पहले ही सोचने लग जाते हैं, है ना। तो चलिए अब ये हमारी जो हल्दी है ना हमने बाउल में निकाल ली है। अब इसमें एक चम्मच मैं डाल रही हूँ एलोवेरा जेल और ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में और भी इसमें मिक्स कर लेंगे। इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं ना वो तो काफ़ी अच्छे हैं, बालों को कोई नुकसान नहीं करेंगे। अगर बाल ब्लैक हुए तब भी ठीक है, अगर नहीं हुए तो बालों को कोई नुकसान नहीं होने वाला इससे। अब इसमें हमने ज़रूरत के हिसाब से कोकोनट ऑयल भी ऐड करना है। इसका फ़ाइन पेस्ट बनाने के लिए हम इसमें एलोवेरा जेल की मात्रा भी बढ़ा सकते हैं, चाहे हम इसमें कोकोनट ऑयल की मात्रा भी बढ़ा सकते हैं। इन दोनों की क्वांटिटी कोई मैटर नहीं करती है, बस इसका फ़ाइन पेस्ट रेडी होना चाहिए। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए, ना ज़्यादा थिक हो और ना ज़्यादा थिन हो। सेम जैसे हम अपने बालों में मेहंदी का पेस्ट लगाने के लिए तैयार करते हैं वैसे ही आपने इसका पेस्ट तैयार करना है।
इसका पेस्ट काफ़ी थिक है तो मैं इसमें एलोवेरा जेल और ऐड कर रही हूँ। ऑयल के कंपैरिजन में मुझे लगता है कि इसमें एलोवेरा जेल ही ज़्यादा ऐड करनी चाहिए, क्योंकि ऑयल से हो सकता है कि बालों में कलर थोड़ा सा कम आए, पर एलोवेरा जेल जो होती है ना वो बालों में कलर अच्छा ला सकती है। तो ये देखिए इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी तैयार हो चुकी है, हमारी ब्लैक hair dye बनकर रेडी है। तो चलिए मैं इसे आपको अपनी फ्रेंड के बालों में लगा कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इनके वाइट बाल बहुत ज़्यादा हैं। इन्होंने पूरी सर्दी में मेहंदी नहीं लगाई है क्योंकि इन्हें साइनस की प्रॉब्लम रहती है और मेहंदी लगाने से कतराती हैं। तो सबसे पहले तो मैं इनको ही धन्यवाद बोलना चाहूँगी क्योंकि इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को करने में मेरा साथ दिया, अपने बालों पर मुझे ये एक्सपेरिमेंट करने की इजाज़त दी। अब तो बस ये देखना है कि मेरे इस एफर्ट्स के लिए आप मुझे कितना सपोर्ट करते हैं, इस वीडियो को कितना शेयर करते हैं। इतने एफर्ट्स लगाने के बाद भी अगर हमें सामने वाले से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है ना तो बहुत बुरा लगता है। पर फिर भी मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे यूज़फुल वीडियोज़ लाती रहूँ। मैं इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स करती रहती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करना, उनके ट्रू रिजल्ट्स जानना। और इससे पहले भी कई वीडियोज़ आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, जैसे कि हीना इंडिगो के वन स्टेप प्रोसेस पर, क्योंकि कुछ लोगों को ये कन्फ्यूज़न रहती है कि अगर हीना इंडिगो को वन स्टेप में हम यूज़ करते हैं तो हमारे बालों में कौन सा कलर आएगा, तो उस पर भी मैंने वीडियो आपके साथ शेयर की हुई है। और इसके साथ साथ अब कई लोग कहते हैं कि बीट रूट से बरगंडी कलर आता है बालों में, तो इस टॉपिक पर भी मैंने दो वीडियोज़ बनाई हैं, आप जाकर उन्हें ज़रूर चेक करना। अब इसके बाद जो मैं अगला एक्सपेरिमेंट करने जा रही हूँ वो है कॉफ़ी से ब्लैक hair dye बनाना। आप यूट्यूब, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर जाकर एक बार ज़रूर चेक करना, कॉफ़ी से ब्लैक hair dye बनाने के भी आपको कई वायरल वीडियोस मिल जाएंगे। तो मैं इसका ट्रू रिजल्ट जानने के लिए ये एक्सपेरिमेंट ज़रूर करूंगी। अगर आप जानना चाहते हैं क्या सच में कॉफ़ी से भी बालों को ब्लैक किया जा सकता है तो आप मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। तो इस डाई से मैंने इनके सारे वाइट बाल कवर कर दिए हैं। अब दो घंटों के बाद जब ये शैम्पू वॉश करेंगी तो देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। तो ये है बालों को शैम्पू वॉश करने के बाद का रिज़ल्ट। मैं देखकर हैरान रह गई कि एक भी बाल ब्लैक नहीं हुआ, जितने भी वाइट बाल थे वैसे के वैसे ही वाइट रह गए। मैं तो इस रिज़ल्ट को देखकर पूरी तरह से शॉक्ड हूँ। इन वायरल वीडियोस के इतने मिलियन व्यूज़ आ रहे हैं, इतने सारे लाइक्स आ रहे हैं, पर रिज़ल्ट तो देखो बिल्कुल ज़ीरो। तो आखिर में मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि इन फालतू के जो झूठे वीडियोज़ हैं ना, वायरल वीडियोज़, उनके चक्करों में मत पड़ो। आपका टाइम और मनी दोनों ही वेस्ट होंगे, कुछ नहीं होने वाला इससे। इस रिज़ल्ट से मैं और मेरी फ्रेंड बहुत निराश हुए। आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में कमेंट करके ज़रूर बताना।